Hello friends, welcome to our YouTube channel current study centre. Friends, आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ लेके आ गया हूं। फ्रेंड्स, जितने भी बच्चे rrc group D और एनटीपीसी की तैयारी जो कर रहे हैं वो सभी भर्ती का इंतजार कर रहे थे 2024 के 2024 की भर्ती कब आई थी, फाइनली उसका डेट अनाउंस कर दिया गया कि कब आप लोग जो कि railway मंत्रालय की तरफ से कब railway भर्ती का जो कि न्यू रिक्रूटमेंट है एनटीपीसी group D और भी बाकी पोस्टर्स के लिए कब डेट दिया जाएगा, कब Vacancy का Notification जारी किया जाएगा, संपूर्ण डेट दे दिया गया है, कब कब क्या क्या चीज़ होने वाला है सारा कुछ डेट दे दिया गया है। तो आप लोग इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। मैं आप लोग का हंड्रेड परसेंट गारंटी देके बोल रहा हूँ, इस डेट से आप लोग का एक मंथ भी इधर उधर नहीं होने वाला है। जो इसमें डेट दिया गया है बिल्कुल उसी डेट पर Vacancy का Notification आएगा। तो आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी मैं लेके आ गया हूँ इस वीडियो में। जितने भी बच्चे RRB NTPC और are group D की तैयारी कर रहे थे उन सभी बच्चों के लिए। फ्रेंड्स, मैं आप लोग बता दूंगा कि मैं एक railway में खुद सेलेक्टेड क्वालिफाइड कैंडिडेट हूँ, मेरे पास एक्सपीरियंस है railway का। मैं खुद जो कि मैं railway के हर एक भर्ती से रिलेटेड कोई भी अपडेट हम अपने चैनल पर प्रोवाइड करा कर रखते हैं। तो आप लोग चाहे तो अपने कोई भी भर्ती से रिलेटेड अपडेट पाने के लिए या फिर कोई भी न्यूज़ पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आप लोगों को बता दूं कि इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं RRB NTPC और PARAMEDICAL मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड और group D, इन सभी पोस्टों का कब कब ये वैकेंसीज आ रही हैं, कौन इसकी नोडल एजेंसीज है, कौन ये रिक्रूटमेंट कराने के लिए किसके ऊपर ये जिम्मेदारी दिया गया है, कौन सी rrb को दिया गया है, तो मैं संपूर्ण जानकारी दूंगा। और Notification कब आ रहा है group D का, एनटीपीसी का, सारा कुछ का, तो मैं संपूर्ण जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में। चलिए वीडियो को बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए मैं आप लोगों को सबसे पहले NOTICE पढ़ के दिखाता हूँ और इसका NOTICE का पीडीएफ फाइल आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं और टेलीग्राम चैनल का लिंक आप लोगों को वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से ज्वाइन करके आप लोग पीडीएफ फाइल ले सकते हैं। देखिए यहाँ पर देख सकते हैं भारत सरकार, government of India, ministry of railway, railway board, यानी कि देख, देख सकते हैं अभी government of India ministry of railway की तरफ से ये NOTICE पब्लिश किया गया। किस डेट में पब्लिश किया, दस चार दो हज़ार चौबीस की डेट में पब्लिश किया गया था, ठीक है। और ये क्या बोला है, अ, ये आप लोग का द ये सभी ऑल जोनल railway के पर्सनल चीफ देखिए पर्सनल चीफ पर्सनल ऑफिसर्स हैं, उन सभी को भेज दिया गया है। और production unit all railway zone के, ठीक है। बोला गया the chair person, देखिए यहाँ इन उन सभी को भेजा, chairperson all railway recruitment board, railway सभी railway रिक्रूटमेंट बोर्ड के चेयरपर्सन को उसको भी भेज दिया गया है। और सब्जेक्ट में क्या रखा गया है, filling of the group C post on देखिए जोनल railway थ्रू rrb, देख सकते हैं आप लोग। और मैं आप लोग एक बहुत बड़ी यहाँ पे और न्यूज़ दे दूँ ना, जो लेवल वन की पोस्ट थी ना group D की, उसको अब ग्रुप सी कर दिया गया है, देख सकते हैं आप लोग, इसलिए ग्रुप सी किया गया है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बहुत बड़ी इसमें इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ फ्रेंड्स। अगर आप लोग इस पर मेरे चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। देखिए अगली वीडियो में आ, आप, आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ आगे क्या चीज़ है इसमें। देखिए मैं आप लोगों को जानकारी दे दूँ, महत्वपूर्ण जानकारी इसमें। देखिए यहाँ से मैं अच्छे से आप लोगों को जूम करके दिखा दे रहा हूँ। देखिए बोला गया annual calendar of recruitment for various post group C post approved by railway, approved by board has already been publish on railway recruitment board, यानी कि rrb की वेबसाइट पर ऑलरेडी पब्लिश कर दिया गया है एनुअल कैलेंडर, ठीक है। Accordingly CENs for recruitment of ALPs and technician have been published on उन्नीस जनवरी, उन्नीस जनवरी को एएलपी की Vacancy आई थी और आठ मार्च को टेक्नीशियन की Vacancy आई थी रिस्पेक्टिवली।
इन द कनेक्शन देखिए competent authority has nominated nodal, जो कि देखिए nodal RRBs for issue of CENs and conduct of computer based test CBTs as per the following tables. यानी कि कौन कौन से जो कि rrb को किस किस Vacancy का जिम्मेदारी दिया गया है ये आप लोगों को नीचे टेबल में बताया गया है। कौन कौन से Vacancy का किस किस rrb जैसे कि जिम्मेदारी का मतलब कि एक तरह से नोडल एजेंसी का मतलब होता है कि कौन rrb इस Vacancy का जिम्मा लेकर कराएगी, ठीक है। एग्जाम तो कोई और ही कराता है, ठीक है, टीसीएस कराती है, ऐसे एग्जाम कराती है, ठीक है, या फिर rrb खुद अपना एग्जाम कंडक्ट करवाती है, लेकिन वो एक चूँकि एक rrb के ऊपर जिम्मेदारी देती है कि ये जिम्मेदारी सारा निगरानी रखेगी ये इस Vacancy पर। तो जैसे कि मैं अगर बात करूँ एनटीपीसी ना, एनटीपीसी में दो Vacancy आती है, एक ग्रेजुएट और एक अंडर ग्रेजुएट। ग्रेजुएट का मतलब जो ग्रेजुएशन पास हैं उन सभी लोगों के लिए एक अलग Vacancy आएगी इस बार, ठीक है। और एनटीपीसी में एक ट्वेल्थ पास जो बच्चे हैं, ट्वेल्थ क्लास पास हैं, उन सभी बच्चों के लिए एक अलग Vacancy आएगी, ठीक है। तो आप लोग को इस बार दो Notification एनटीपीसी में देखने को मिलेगा। पहले क्या था, ये दोनों एक साथ आ जाते थे, लेकिन अब, अब ऐसा नहीं होने वाला है। अब आप लोग को दोनों Vacancy अलग-अलग देखने को मिलेगी, क्योंकि इसका बहुत लफड़ा हुआ था, झगड़ा हुआ था, जिसके कारण से railway को काफ़ी सारी परेशानियों का सामना करना पड़ा था, जिसके कारण से दोनों Vacancy अब अलग-अलग कर दी। देखिए ग्रेजुएशन पोस्ट के लिए मैं बात करूँ ग्रेजुएट लेवल पर, तो लेवल 4, लेवल 5 और लेवल 6 की पोस्ट होती है ग्रेजुएट लेवल पर, ठीक है। और इसका जिम्मेदारी rrb अहमदाबाद को दिया गया है। और जो ट्वेल्थ लेवल पर एनटीपीसी की Vacancy आती है ना, non tech non technical popular category NTPC, जो ट्वेल्थ लेवल जो लड़के बच्चे पास है, ट्वेल्थ क्लास किसी भी स्ट्रीम से हो, चाहे आर्ट्स कॉमर्स साइंस किसी भी स्ट्रीम से हो, तो ट्वेल्थ पास वालों के लेवल 2 और लेवल 3 होती है Vacancy, ठीक है। और ये भी जिम्मेदारी मतलब कि एनटीपीसी की संपूर्ण जिम्मेदारी, चाहे वो लेवल 2 हो या फिर लेवल 3 हो, ठीक है, अंडर ग्रेजुएट हो चाहे ग्रेजुएट हो, दोनों पोस्ट के लिए जिम्मेदारी rrb अहमदाबाद को दिया गया है, नोडल एजेंसी अहमदाबाद है, ठीक है। और वैसे ही आप लोग का PARAMEDICAL कैटेगरीज की मैं बात करूं तो PARAMEDICAL कैटेगरीज का जिम्मेदारी rrb पटना को दिया गया है। और वैसे ही लेवल 1, देखिए फाइनली बहुत बड़ी मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे रहा हूं फ्रेंड्स। पिछली बार भी Vacancy लेवल 1 जो group D पोस्ट के लिए Vacancy rrb भोपाल ही था नोडल एजेंसी, और इस बार भी 2019 में हुआ था कंडक्ट, और इस बार भी आप लोगों का लेवल 1 पोस्ट के लिए rrb भोपाल ही नोडल एजेंसी होने वाली है। group D के post level one, level one group D की ही Vacancy को कहा था, अब इसे group D से ग्रुप सी कर दिया गया नाम, ठीक है। तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा, आप लोग ग्रुप, group D पोस्ट को ग्रुप सी कर दिया गया है, ठीक है। देखिए उसके बाद से पाँचवें नंबर पर है मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी, इसका जिम्मेदारी rrb चेन्नई का। अभी मैं आप लोगों को सॉरी rrb गुवाहाटी को दिया गया है। अभी मैं आप लोगों को ना इस वीडियो में बताऊंगा किस डेट को कौन सी Notification आएगी, कौन सी Vacancy का Notification फाइनल जारी किया जाएगा, किस डेट से फॉर्म ऑनलाइन होगा, संपूर्ण जानकारी आप लोग को इस वीडियो में दूंगा। बस आप लोग वीडियो के बिना स्किप किए लास्ट तक देखिएगा। अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी का rrb गुवाहाटी को जिम्मेदारी दिया गया है। उसके बाद से मैं आगे आप लोग को बता दूंगा, देखिए मैं आगे, आगे आप लोगों को कुछ इसमें बता दे रहा हूँ। देखिए पॉइंट नंबर टू, टू में क्या बताया गया है, देखिए पॉइंट नंबर टू में बताया गया है, ये सारा कुछ यही बताया गया है कि has been junior engineer including graduate and under graduate level one paramedical administrative and isolated category post zonal railway and production unit my S S. तो सारा कुछ वही डिटेल्स बताया गया शेड्यूल के कब क्या क्या होने वाला है। देखिए मैं आप लोगों को संपूर्ण जानकारी दे दे रहा हूँ। देखिए जो ट्वेल्थ जो कि ग्रेजुएशन जो एनटीपीसी की जो Vacancy है ग्रेजुएट लेवल पे, जो लेवल फोर, लेवल फाइव और लेवल सिक्स की पोस्ट पे आती है, जिसमें गुड्स गार्ड होता है, स्टेशन मास्टर होता है, टिकट क्लर्क होता है, ये सारा कुछ होता है, ठीक है। तो ये आप लोगों का जो Vacancy है ना, ये आप लोग कब तक का Vacancy लिया जाएगा। देखिए यहाँ पे Vacancy असेसमेंट अप टू, देखिए बोला गया है यहाँ पे क्लियर, मैं आप लोग अभी सारा कुछ संपूर्ण डिटेल बता दूंगा, बस आप लोग वीडियो का लास्ट तक देखिएगा। देखिए Vacancy असेसमेंट अप टू, ठीक है, इसका मतलब तीस, देखिए तीस छः दो हज़ार पच्चीस, इसका मतलब है कि तीस छः पच्चीस तक rrb में, railway में जितने भी पोस्ट वैकेंट होंगी, जितने भी Vacancy होंगी, आप लोग का अगले एक साल तक का मतलब तीस छः दो हज़ार पच्चीस तक उतना जितना भी Vacancy खाली होगा ना एक साल में, वो सारा Vacancy इस बार दे दिया जाएगा आप लोगों का अभी के टाइम में, ठीक है। अगले एक साल तक का डाटा को आप लोग को जो कि railway मंत्रालय जो कि है आप लोग का करके अगले तीस छः दो हज़ार पच्चीस तक का जितनी भी Vacancy खाली होगी railway में, वो एनटीपीसी में आप लोगों का दे दिया जाएगा इस बार की Vacancy में। और Vacancy कब आएगी तो देखिए ये लोगों को बोला गया कि Vacancy का असेसमेंट आप लोगों को अप्रैल और मई में कर लेना है, यानी कि इसी मंथ और अगले मंथ में अप्रैल Vacancy का असेसमेंट करके और उसका अप्रूवल ले लेना है मई और जून के मंथ में। और मई और जून के मंथ में अप्रूवल ले लेंगे और जून 2024 में फाइनली इन सभी को Notification दे देना है किसी भी हाल में, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बहुत बड़ी न्यूज़ दे रहा हूँ फ्रेंड्स। मैं आप लोगों को बता दूँ एनटीपीसी अंडर ग्रेजुएट और ग्रेजुएट और देखिए under graduate, graduate, junior engineer और पैरामेडिकल कैटेगरी, इन सभी Vacancies का ना, इन सभी Vacancy का जो Notifications आने वाला है ना, कब आने वाला Notifications मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए आप लोगों का जून के मंथ में Notification देखने को मिलेगा इन सभी Vacancies का, ठीक है। जितने भी ये Vacancy है paramedical category, junior engineer, NTPC graduate and under graduate NTPC, ठीक है, दोनों के लिए। अभी मैं group D का ही बताऊंगा, group D का Notification कब आ रहा है। देखिए आप लोगों को मैं बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा। आप लोगों को इस सभी Vacancies का Notification आप लोगों को देखने को मिलेगा जून के मंथ, जून 2024 में। और आप लोगों को पता है railway का कैलेंडर आ चुका है, railway के जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर पब्लिश कर दिया गया है। तो railway का कैलेंडर संपूर्ण जानकारी दे दिया जा रहा है, जैसे कि एएलपी का Vacancy का फॉर्म भराया गया और उसका कंप्लीट हो गया, उसके बाद से आप लोग का टेक्नीशियन का फॉर्म भराना कंप्लीट हो गया है और उसका एएलपी का वो पूरा टाइम टेबल दे दिया गया है, कब कब जो कि कैलेंडर एक तरह से होता है। एएलपी का कैलेंडर केवल मैं बात कर रहा हूँ कि कब एग्जाम होगा, कब कौन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, कब मेडिकल होगा, सारा कुछ। और वैसे ही पैरामेडिकल की टेक्नीशियन का, टेक्नीशियन का भी सारा डेट दे दिया गया है, कब एग्जाम होगा, कब जो कि अब और मेडिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, कब ज्वाइन करेगा, संपूर्ण जानकारी एक तरह से railway इस बार दे दे रही है। तो railway अब बहुत मिशन मोड में आ चुकी है, क्योंकि बहुत ही railway के ऊपर जिम्मेदारी हो गई थी कि एक तरह से बदनाम हो चुकी थी railway की कि वो काम कर करने के मामले में कि ऐसा कुछ होता है ऐसा नहीं, बट अब railway एकदम बिल्कुल ssc के जैसा काम करने लग रही है, ठीक है।
हर एक पोस्ट का Vacancy का कैलेंडर दे दे रही है अब। और संपूर्ण अब आप लोग का railway में Vacancy हर साल देखने को मिलेगी। और मैं अगर group d की मैं बात करूं तो group d की Vacancy कब आई, लेवल वन जो कि है group d की पोस्ट जिसे ग्रुप सी कर दिया गया है, इस Vacancy का 30 सितंबर 2025 तक जितने भी railway में पोस्ट वैकेंट होंगी, 30 सितंबर अगले एक साल तक, 30 सितंबर 2025 तक वो सभी पोस्ट को इस बार के Vacancy में आप लोग को 2024 की Vacancy में देना है railway को, ठीक है। और ये Vacancy का कब तक फाइन जो कि असेसमेंट कर लेना है, तो जुलाई 2025 तक इन सभी पोस्ट के पोस्ट का लिए सबको मेजरमेंट कर करके और अगस्त में अप्रूवल ले लेना है railway मंत्रालय से, ठीक है। और फाइनली जो इसका Notification है ना, मैं आप लोग बता दूँ तो इसका Notification railway मंत्रालय की तरफ से जो कि rrb की तरफ से सितंबर 2024 में group d और मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी इन दो वैकेंसीज का सितंबर में Notification 2024 में दे देना है, एनी how they देना है सितंबर के मंथ में। और मैं आप लोग का 100% बोल रहा हूँ सितंबर के मंथ में Notification आ जाएगा और अगले 5 से 6 मंथ में आप लोग का एग्जाम भी कंडक्ट हो जाएगा। ये मैं आप लोग का 100% दावे से कह रहा हूँ, ठीक है। और मैं आप लोग को बता दूँ, मैं खुद railway में सेलेक्टेड क्वालिफाइड कैंडिडेट हूँ, मेरा railway में दो दो बार मेडिकल हो चुका है, ठीक है। और मेडिकल कैसे railway में होती है, क्या कुछ रहता है, मैं आप लोग को एक संपूर्ण वीडियो लेके आ रहा हूँ। उस वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और मैं आप लोग को बता दूँ ना, अगर आप लोगों को मेडिकल से रिलेटेड कोई भी डाउट है, चाहे कि railway भर्ती से रिलेटेड कोई भी कुछ भी डाउट है, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं तुरंत आप लोग को रिप्लाई दूंगा। क्योंकि मेरा railway में संपूर्ण ये हो चुका है, मेरे पास कंप्लीट एक्सपीरियंस है railway का एक तरह से है मेरे पास, ठीक है। तो मैं आप लोगों को संपूर्ण जानकारी दूंगा, बस आप लोग वीडियो में कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। देखिए बाकी ये सारा कुछ बताया, चेयरपर्सन बैंगलोर will be, ये सारा कुछ वही इन्फॉर्मेशन दिया गया, taken to zonal railway production unit RRB advise to, ये सारा कुछ दिया गया। उसके बाद से यहाँ पे राजीव राजीव गांधी राजीव गांधी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जो डायरेक्टर है rrb जो कि है railway बोर्ड के, ठीक है। तो आप लोग में ये संपूर्ण जानकारी दी है, कब कब Vacancy आ रही है आप लोगों का, एक बार मैं आप लोग को फिर से बता दे रहा हूँ। तो देखिए आप लोग का एनटीपीसी की Vacancy, जैसे देखिए अभी बहुत सारे स्टूडेंट railway group d और एनटीपीसी की ही तैयारी करने वाले हैं, ठीक है। तो एनटीपीसी की Vacancy कब आ रही है, तो आप लोगों को जून के मंथ में आ रही है। और group d की भर्ती कब आ रही है, तो सितंबर के मंथ में आ रही है। ये दो डेट आप लोग नोट करके रख लीजिए, जून 2024 और सितंबर 2024, ठीक है। ये सितंबर 2024, इन दो मंथ में आप लोगों का जून 2024 सितंबर 2024 में एनटीपीसी और group D, एनटीपीसी में दो भर्ती आएगी, एनटी अंडर ग्रेजुएट और ग्रेजुएट, और आप लोगों का सितंबर में दो group d का पोस्ट आ जाएगा। और अभी इस मंथ के 15 तारीख को आरपीएफ की Vacancy आने वाली है, तो उसका भी Notification पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और सबसे पहले मैं आप लोग बता दूँ, मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे वीडियो बनाने से पहले ही मैं पीडीएफ फाइल को अपलोड कर देता हूँ। जो भी Vacancy आती है, जो भी Notification आता है ना, सबसे पहले अपने मैं टेलीग्राम चैनल पर अपडेट किया करता हूँ, ठीक है। क्योंकि वीडियो बनाने में थोड़ी टाइम लग जाती है, जिसके कारण से मैं टेलीग्राम चैनल पर अपडेट करता हूँ। तो टेलीग्राम से आप लोग मेरे जुड़ सकते हैं और तुरंत अपडेट पाने के लिए टेलीग्राम को जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, ठीक है। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट रहे, कोई भी क्वेरी रहे, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं तुरंत आप लोगों को रिप्लाई दूंगा। और आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। चलिए वीडियो का यहीं पे एंड करते हैं वीडियो को। चलिए, thanks for watching.